इस वक्त मैं Varanasi के उस एक स्कूल में मौजूद हूँ जहाँ पर इस कैंपेन की शुरुआत हुई थी। अगर मैं इस वक्त आपको तस्वीर दिखाऊं तो देखिए आज 2 अक्टूबर है और इस अवसर पर, गांधी जयंती के अवसर पर बच्चों ने खुद एक रंगोली यहाँ पर बनाई है। लेकिन मैं ज़्यादा समय नहीं बिताऊंगा और मैं सीधा आपको ले चलूंगा उन्हीं बच्चों के पास जो यहाँ पर इस वक्त मौजूद हैं। दरअसल ये जो स्कूल है, ये एक primary school है, तो यानी कि कक्षा एक से पाँचवीं तक के बच्चे यहाँ पढ़ते हैं। लेकिन जो यहाँ पर अध्यापक ने मुझे बताया कि जो बच्चे यहाँ से निकल के जाते हैं वो बार-बार वापस आ जाते हैं। तो मैं सबसे पहले आपको उस बच्चे से मिलवाता हूँ। आपका नाम?
योगिता सिंह।
योगिता जी, ये बताइए कि अभी आप कौन सी कक्षा में हैं?
सिक्स।
तो ये बताइए कि आपने यहाँ पर क्या सीखा, किस तरीके से आप उसको इस्तेमाल करती हैं?
मैंने यहाँ पे स्वच्छता के बारे में बहुत कुछ सीखा है और मैं जो यहाँ पर सीखती हूँ, मैं अपने स्कूल में जहाँ पे मैं यहाँ से गई हूँ सिक्स क्लास में, वहाँ के बच्चों को भी बताती हूँ, अपने घर के सदस्यों को भी बताती हूँ।
ठीक है, आपका नाम?
मेरा नाम आस्था पटेल है।
आस्था, ये बताइए आपको sports खेलती है, कोई भी गेम?
हाँ।
क्या खेलती है?
कबड्डी, खो खो इत्यादि।
अरे वाह, तो जब आप खो खो खेलती हैं तो वो मिट्टी का खेल है, उसके बाद आप क्या करती हैं?
हम हम लोग टीम बनाकर खेलते हैं
और
और हाथ धुलते हैं।
तो यानी कि आप गेम खेलने के बाद हाथ धोती है पहले, और ये सीखा है आपने कहाँ पर है?
हाँ। हमने अपने गुरुजनों से, शिक्षकों से इत्यादि से सीखा है।
बहुत ही शानदार। आपका क्या नाम है?
मेरा नाम अंकित सिंह है।
अंकित, आप बताइए कि जब आप स्कूल से निकले, आप कौन सी कक्षा में फिलहाल?
फाइव।
आप फिफ्थ में हैं, आप पढ़ रहे हैं यहाँ पर, तो आपको क्या सीखने को मिलता है यहाँ पे?
मुझे यहाँ से सीखने को मिलता है कि खाना खाने के पहले और शौच के बाद डिटॉल साबुन से हाथ धुलना चाहिए। और घर पे भी बताता हूँ माता पिता और जो मेरे भाई बहन हैं कि खाना खाने के पहले और शौच के बाद हाथ धुले।
चलिए, बहुत ही अच्छी बात है। आपका क्या नाम है?
दीक्षा।
दीक्षा, आप कौन सी क्लास में?
सेवन।
सेवन्थ में है, तो आप यहाँ से पास आउट हो चुकी है, फिफ्थ आपने पूरी करी है।
यस यस।
जिस आप नए स्कूल में गए हैं वहाँ पर आप क्या करती हैं?
वहाँ पर सभी बच्चों और शिक्षकों को बताते हैं कि कि हाथ साबुन से धोएँ और खाने से खाने के पहले हाथ धोएँ, खाने के बाद, शौच के बाद हाथ धोएँ, खेलने के बाद हाथ धोएँ।
बहुत ही अच्छी बात है। अपने हाथ दिखा दीजिए इसी बात पर एक बार, क्या बात है, बहुत ही अच्छी बात है। आपका नाम?
मेरा नाम नितिन वर्मा है।
नितिन, आप बताइए कि आपने क्या सीखा है स्कूल में?
मैं इस स्कूल में सीखा हूँ कि हमें अपने मतलब घर के आसपास की स्वच्छता मतलब सफाई रोज़ करनी चाहिए।
चलिए, बहुत अच्छी बात है, छोटी उम्र में आप लोग ये सब सीख रहे हैं। आपका क्या नाम है?
अंश वर्मा।
आप कौन सी कक्षा में?
सिक्स।
सिक्स में हैं आप। आप भी चले गए हैं यहाँ से, तो आपने यहाँ पे क्या सीखा था?
हमें यहाँ सीखा था कि शौच के बाद हाथ धोना चाहिए और सबको कहना चाहिए कि बाहर नहीं शौच शौचालय में शौच करना चाहिए।
जी, आपका नाम?
आर्यन।
आर्यन, आप बताइए।
मैं यहाँ पे यह सीखा था कि खुले में शौच नहीं करना चाहिए। अगर से हम खुले में शौच करेंगे उसमें मक्खियाँ बैठेंगी, वो मक्खियाँ बैठकर हमारे आकर खाना बैठेंगी, हम उसको खाएंगे तो हमारे पेट में अनेक प्रकार की बीमारियाँ होंगी।
बिल्कुल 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 होगी, और इसीलिए कहते हैं कि जब भी आप खाना खाते हैं तो उससे पहले अपने हाथ धोते हैं। आपका क्या नाम है?
अंशिका पाल।
अंशिका, आप कौन सी कक्षा में?
सिक्स।
सिक्स्थ में है। आप भी यहाँ से पढ़ के गई हैं। अब आपका जो नया स्कूल है और यहाँ में आपको कुछ फर्क दिखाई देता है?
हाँ।
क्या बताइए?
यहाँ पर हम रहते तो सारे बच्चों को बताते थे कि हाथ धुल के खाना खाना चाहिए, खेलने के खेलने के बाद हाथ धुल धुलना चाहिए, पढ़ने के पढ़ने के पहले हाथ धुलना चाहिए और जब हम लोग।
हम्म, हम्म। जी चलिए, आपका क्या नाम है?
खुशी पटेल।
खुशी, और आपको क्या लगता है कि यहाँ पे स्कूल में आपने अच्छा कुछ सीखा है?
हमने यहाँ पर बहुत कुछ सीखा है। हमारे यहाँ का स्कूल बहुत अच्छा है।
जी, तो देखिए साफ तौर पर जो बच्चे यहाँ पर हैं उनसे हमारी बात हो रही है और देखिए स्कूल जो है वो पूरा हरियाली है, ये गांव के बीचों बीच है, लेकिन आप कह नहीं सकते कि ये किसी गांव में मौजूद है।
हम।
लगातार बच्चों से बात कर रहे हैं, उनका ये कहना है कि छोटी सी उम्र में ये बच्चे समझ रहे हैं कि जो साफ सफाई है वो कितनी अहम है, स्वास्थ्य बच्चों का अच्छा बना रहता है, बच्चे देश का भविष्य है, तो जाहिर तौर पर जब उनका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा उसी के बाद वो तरक्की भी कर पाएंगे।